Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग humananatomyandphysiology का चैप्टर नंबर 6 और इसका लेक्चर नंबर 1, Lymphatic system. ये एक ऐसा सिस्टम है जो बच्चों को बहुत ही कम समझ में आता है, मतलब बच्चा कंफ्यूज रहता है कि आखिर ये है क्या। काफी लोगों को समझ में आ गया होगा, लेकिन एग्जैक्टली हमारी बॉडी में कहाँ है ये सिस्टम, क्या है ये सिस्टम, बच्चा समझ नहीं पाता। बस रट तो लेता है, याद कर लेता है, लेकिन समस्याएं आती हैं। तो जब तक ये सिस्टम हमारी बॉडी में कहाँ एग्जिस्ट कर रहा है, कैसे है, कहाँ क्या कर रहा है, काम कैसा कर रहा है, मतलब चीजें जब तक समझ में ये नहीं आएंगी एक्चुअली ये है क्या, तब तक क्या होगा कि ये टॉपिक हमको क्लियर कट समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो lymph एंड Lymphatic system, तो यहां पर सबसे छोटी सी बात बताऊं, जैसे अगर मैं तुमसे बोलूं कि ब्लड एंड सर्कुलेटरी सिस्टम, तो बात में दिमाग में एकदम बात आ जाती है, अच्छा ब्लड वो तो नसों में बहता है और सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि हार्ट की बात होगी, दिमाग में खटाक से इमेज बन जाती है। लेकिन मैं बोलता हूं lymph एंड Lymphatic system, अब कोई इमेज नहीं बनती है। 90% से ज्यादा बच्चों के दिमाग में कोई इमेज नहीं बन रही कि यार ये क्या है lymph है ऐसा। अगर ऐसा है तो आराम से इत्मीनान से बैठो, हम सबसे पहले इसी चीज को क्लियर करेंगे आज, क्या करें lymph और Lymphatic system है क्या, ठीक है ना, कहां हमारी बॉडी में ये एग्जिस्ट करते हैं। तो ये कहां एग्जिस्ट करते हैं, इसके लिए मैं सिर्फ एक बात बोलूंगा, सब लोगों ने ये पढ़ रखा होगा, हाँ तुरंत याद आ गया सर ये तो खून में पाया जाता है डब्ल्यूबीसी। यस, ये हमारे ब्लड में होता है, ब्लड में कुछ हिस्सा होता है इसका। डब्ल्यूबीसी का जो मेन घर है, घर समझ रहे हो है ना, पाए तो कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन जो मेन घर है, इसको थोड़ा सा ऐसे दिमाग समझने के लिए, मेन जो इसका घर है वो Lymphatic system होता है, मेन घर जहां ये रुकते हैं, सोते हैं, खाते हैं, बैठते हैं, ठीक है। तो मेन घर क्या है इनका? Lymphatic system. तो क्या हो गया Lymphatic system, यानी कि जो हम लोग बार बार बात पढ़ते हैं क्या, इम्यूनिटी, इम्यूनिटी, तो इम्यूनिटी किसकी वजह से होती है? डब्ल्यूबीसी की वजह से होती है। तो ये इम्यूनिटी को प्रोवाइड करवाने वाला सिस्टम हमारा ही Lymphatic system है। चीजें अभी भी कुछ क्लियर नहीं हुई होगी, आओ पढ़ते हैं, समझते हैं और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसका जो इंट्रो वाला पार्ट है बेटा, ये समझने के लिए है, इसको रटने मत लग जाना, ठीक है। इसमें आधी बातें तुम लोग जानते हो। अब देखते हैं, कह रहा है maintaining homeostasis in the body requires continual fight against harmful agents. Homeostasis, homeostasis पता है ना, हमारी बॉडी में बैलेंस बना रहे हर एक चीज का। तो कह रहा है हमारी बॉडी में अगर बैलेंस बना रहना चाहिए तो उसके लिए हमारी बॉडी को लगातार लड़ना है, किसके खिलाफ? हार्मफुल एजेंट, बैक्टीरिया, वायरस, इनके खिलाफ लगातार बॉडी को हमारे लड़ना पड़ेगा, ठीक है ना। कहीं ना कहीं बात आ रही है डब्ल्यूबीसी की। अब देखो, in our internal and external environment, हमारी बॉडी के अंदर भी लड़ना है और बाहर भी लड़ना है, बाहर की जो चीजें हैं, स्किन इन्फेक्शन वगैरह हो रहा है उससे भी लड़ना है।
Despite constant exposure to variety of pathogen, despite मतलब इसके बावजूद कि लगातार एक्सपोज हो रहा है वैरायटी ऑफ पैथोजन। पैथोजन कौन होते हैं? Disease producing microbes. हम लोग लगातार रोज, इवन जो जैसे मेरा ये हाथ है, नॉर्मल मैं ऐसे टच कर दूं जीभ में तो भी बहुत सारे बैक्टीरिया वगैरह चला गया होगा, लेकिन वो बैक्टीरिया लगातार क्या है, उससे हमारी बॉडी फाइट कर रही है उस बैक्टीरिया से और उसको मार देगी। तो कह रहा है despite constant exposure to a variety of pathogen, बजाय इसके कि, अ, बावजूद इसके कि लगातार हमारी बॉडी बहुत सारे पैथोजन से लड़ रही है, है ना। पैथोजन कौन होते हैं? Disease producing microbes such as bacteria and virus. Most people remain healthy because of immunity. ज्यादातर लोग हेल्दी रहते हैं, हाँ कुछ लोग बीमार हो जाते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग हेल्दी बने रहते हैं, ठीक है। तो ये इंट्रो चल रहा है, एक भूमिका तैयार हुई कि अच्छा रोज हम लोग क्या है, बैक्टीरिया वायरस से हमारा सामना हो रहा है, लेकिन हम लोग हेल्दी बने हुए हैं। क्यों? इम्यूनिटी की वजह से, क्योंकि ये सिस्टम ही हमारा क्या है, इम्यूनिटी वाला है, समझते हैं। और the two general types of immunity जिसको कि हम लोग पढ़ चुके हैं, एक होती है इन्नेट और एक होती है एडेप्टिव। इन्नेट जो पैदाइशी जन्म से होती है, हमारी स्किन है, म्यूकस है, हमारा एचसीएल है, ठीक है। और एडेप्टिव जो समय के साथ जब कोई डिजीज हमारे पर अटैक करती है तो हमारा इम्यून सिस्टम उसे पहचान लेता है कि हाँ ये डिजीज कॉजिंग एजेंट है, भविष्य में कभी आएगा तो हम फिर मार देंगे इसको, तो एडेप्टिव, ठीक है ना। इन्नेट मतलब क्या होता है? नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी, स्पेसिफिक नहीं है। बैक्टीरिया वायरस कुछ भी हो हमारी स्किन सबको रोकती है, किसी एक के लिए स्पेसिफिक नहीं है। लेकिन जो एडेप्टिव होती है किसी खास के लिए स्पेसिफिक होती है। Refer to defences that are present at birth, जो पैदाइश से ही, जन्म से ही हमारे पास मौजूद हैं। Innate immunity does not involve specific recognition, यहां पर कोई स्पेसिफिक रिकॉग्निशन नहीं है कि हाँ ये बैक्टीरिया तो मैं इसको मारूंगा, ये वायरस तो मैं इसको मारूंगा, ऐसा नहीं होता। इस, ये क्या है? नॉन स्पेसिफिक, जो भी आएगा सबको रोकेगा। Of a microbe and act against all, और सबके खिलाफ काम करता है इन द सेम वे, एक ही तरीके से काम करेगा। अब among the components of innate immunity, चाहे तो हम इस पैरा को यहां खत्म कर सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा और आगे बात कर लेते हैं, चीजें थोड़ी रिवाइज हो जाएंगी। Among the component of innate immunity, ठीक है, इन्नेट इम्यूनिटी के कंपोनेंट की बात करें, the first line of defence physical and chemical barrier, skin and mucus. सबसे पहले किससे टकराएगा? स्किन से। कोई माइक्रोब आएगा तो हमारी स्किन से टकराता है, या कुछ खाते हैं तो हमारे म्यूकस से टकराएगा, नाक में घुसेगा तो हमारे म्यूकस से टकराता है। तो सबसे पहले ये डिफेंस का काम करते हैं, तो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। ये इस चैप्टर के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये पार्ट कहीं और लिंकअप कर जाएगा, ठीक है ना, और इंपॉर्टेंट हो जाता है इसलिए।
ठीक है। And the second line of defence anti microbial substance. Second line कौन सा होता है? एंटी माइक्रोबियल, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं? Natural killer cells, phagocytes, inflammation, fever, ये फीवर आता है, इन्फ्लेमेशन हो रहा है, ये सब क्या है? सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस है। ये सब पढ़ा है हम लोगों ने, याद हो, याद आ रही होंगी कुछ कुछ थोड़ी बहुत बातें, ठीक है। अब इतनी बातें क्लियर हुई कि हाँ इम्यूनिटी होती है, इम्यूनिटी के दो पार्ट होते हैं, एक इन्नेट और एक एडेप्टिव। इन्नेट तक कहानी खत्म, ठीक है, यहां तक कुछ लेना देना नहीं था। बात करते हैं एडेप्टिव की। एडेप्टिव या specific immunity refer to the defences that involve specific recognition, खास रिकॉग्निशन। जैसे कि तुम लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, एक बार अगर चिकन पॉक्स हो जाए लाइफ में, दोबारा चिकन पॉक्स नहीं होता है, क्लियर ना। पोलियो वायरस का वैक्सीन दे दिया दोबारा नहीं होता, वो वैक्सीनेशन के फॉर्म में हो जाता है, लेकिन यानी कि एक बीमारी कोई एक बार हो जाती है दोबारा नहीं होती है। तो यहां पर क्या है, स्पेसिफिक रिकॉग्निशन है, पहचान लेता है उसको, ठीक है। Of the microbe once it has breach the innate immunity. जब कोई माइक्रोब इन्नेट इम्यूनिटी को ब्रीच मतलब तोड़ करके हमारे अंदर आ जाता है, तो उसके बाद फिर ये वाली इम्यूनिटी हमारे काम करेगी। Adaptive immunity is based on specific response to specific microbe. एक खास माइक्रोब को पहचानेगी और उसके ऊपर एक खास तरीके से काम करेगी, ठीक है ना। हो सकता है यही इम्यूनिटी बैक्टीरिया को अलग तरीके से मारे, वायरस को अलग तरीके से मारे। दैट इज इट अडेप्ट और एडजस्ट, या अडेप्ट होती है, एडजस्ट होती है to handle a specific microbe, ताकि वो एक खास माइक्रोब को किसी खास तरीके से किल कर सके। अडेप्टिव इम्यूनिटी इन्वॉल्व लिम्फोसाइट्स, जरूर याद रखें इसके अंदर कौन आते हैं? Lymphocytes, a type of white blood cell, सब जानते हैं। Called T lymphocyte, T cells and B lymphocytes, B cell. सबको पता है टी सेल और बी सेल के बारे में, सबने सुन रखा है। The body system responsible for adaptive immunity, now ध्यान दें, बॉडी सिस्टम, बॉडी का जो सिस्टम रिस्पॉन्सिबल है अडेप्टिव इम्यूनिटी के लिए, है ना, and some aspects of innate immunity, और कुछ एस्पेक्ट्स इन्नेट इम्यूनिटी के भी आते हैं हम, हमारे अंदर, इज द lymphatic system, यानी कि ये टी लिम्फोसाइट बी लिम्फोसाइट के घर हो गए। तो lymphatic system क्या है हमारा, जो एडेप्टिव इम्यूनिटी है, ये सिस्टम है पूरा, यही सिस्टम क्या है, lymphatic system. हमारा जितना भी इम्यून सिस्टम है वो lymphatic system है। बात समझ में आई? Lymphatic system घर है, ठीक है ना। तो फिर से पढ़ रहा हूं, the body system responsible for adaptive immunity is the lymphatic system. हमारी बॉडी का वो सिस्टम जो एडेप्टिव इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है वही हमारा lymphatic system है। अब मजेदार चीज, this system is closely allied with cardiovascular system. ये कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के साथ मिलके काम करती है। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम इम्यूनिटी नहीं प्रोवाइड करवाएगा, लेकिन अभी हम देखेंगे कि जो lymphatic system के अंदर जो फ्लूइड होता है, थोड़ा बताऊंगा मैं अभी, ठीक है, जैसे समझ लेते हैं, ये हार्ट है, ठीक है, हार्ट लिख दिया है, ये हार्ट है, ये lymphatic system है, अब बात समझना, अभी वापस आएगा, रिपीट करूंगा मैं। हार्ट के अंदर क्या होता है? ब्लड। और Lymphatic सिस्टम के अंदर क्या होता है? lymph. इसी lymph के कंपोनेंट होते हैं बी सेल्स और टी सेल्स। एक और चीज मैं यही क्लियर कर दूं, ये lymph इस ब्लड का पार्ट होता है। lymph जो है ब्लड का ही पार्ट होता है, ब्लड से निकलता है, वो lymph बन जाता है। फिर ये Lymphatic सिस्टम जो lymph होता है, Lymphatic सिस्टम के द्वारा वापस से ब्लड में यानी कि हार्ट में मिला दिया जाता है। ये बात समझ में आ रही है? Lymphatic सिस्टम के द्वारा ये वापस से हार्ट में मिला दिया जाता है। तो इस तरीके से ये क्या कर रहा है, मिल करके, यानी कि ये कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के साथ मिल करके अलाइड है, जुड़ा हुआ है। And it also function with digestive system. जब हम डाइजेस्टिव सिस्टम करेंगे तो हम एक चीज पाएंगे कि हमारा जो फैट है, हम जो जितना ही फैट खाते हैं वो lymph के द्वारा, इसी lymph के द्वारा हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब कराया जाता है। तो यानी कि हमारा Lymphatic सिस्टम हार्ट से जुड़ा हुआ है, ठीक है, हार्ट के मतलब हार्ट का इसमें इन्वॉल्व रहेगा। And also function with the digestive system in the absorption of fatty food. ये मार्क कर लेंगे अच्छे से, लास्ट की तीन लाइनें इंपॉर्टेंट है। तो बात समझ में आ गया Lymphatic सिस्टम एक्चुअल में है क्या, हमारा इम्यून सिस्टम है। उसके अंदर जो lymph होता है, जैसे हार्ट ब्लड को पंप करता है, यहां पंप तो नहीं होता है, लेकिन इसके अंदर जो lymph भरा हुआ है, फ्लूइड है जो, अब lymph क्या होता है बात करेंगे अभी। ये जो lymph होता है, इसी lymph के अंदर बी सेल टी सेल्स पाए जाते हैं, घर है एक तरह से इसका, ठीक है ना। और वही जब वापस ब्लड में जाता है तो वही ब्लड के अंदर हमें बी सेल्स टी सेल्स दिखाई पड़ जाते हैं, ठीक है। यानी कि एक तरह से यहां से घूमने फिरने गए ब्लड के अंदर, देख रेख करने की भाई वहां कुछ माइक्रोब्स तो नहीं है, ठीक है। अब ये वापस मिलते कहां जाके, हार्ट में मिलते हैं जाकर के, यानी कि ब्लड में मिलते जाकर, दूसरा फैटी एसिड में एब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं फैटी फूड को। तो Lymphatic सिस्टम हार्ट और फैटी फूड दोनों से जुड़ा हुआ है। क्लियर होगी बातें? Lymphatic सिस्टम क्लियर नहीं क्लियर तो वापस वीडियो को रिवाइंड करें और फिर से देखें, ठीक है। अब ये था हमारा इंट्रो। अगर यहां तक Lymphatic सिस्टम क्लियर हो गया है, अब हम इसको डिटेल में ले सकते हैं। क्लियर है? चलें डिटेल में। अब देखो कंपोनेंट ऑफ Lymphatic सिस्टम, ये अपना टॉपिक में हेडिंग में दे रखी है कि कंपोनेंट क्या होते हैं। तो क्या क्या कंपोनेंट होते हैं हम सबको पता है। इसके जो कंपोनेंट है, एक lymph जो इसके अंदर मेन फ्लूइड होता है, Lymphatic वेसल्स है ना, जैसे कि हमारा ब्लड वेसल्स होती हैं वैसे ही Lymphatic वेसल्स हैं, और फिर क्या है, Lymphatic ऑर्गन्स हैं। फिर क्या हमारे पास Lymphatic ऑर्गन्स है। Lymphatic ऑर्गन्स में हमको स्प्लीन, lymph नोड और स्प्लीन, इनको हमें थोड़ा सा डिटेल में देखना है, ठीक है। Lymphatic cells, B cell, T cells, इनके बारे में हम लोग, ठीक है ना, डिस्कस कर चुके हैं <coughs> जो चैप्टर हमारे पहले हुए हैं उनके अंदर, ठीक है ना। तो तीन कंपोनेंट याद रखें, lymph, Lymphatic वेसल्स, ठीक है, Lymphatic ऑर्गन और Lymphatic सेल्स, ये इससे कहीं ना कहीं कंपोनेंट आ जाते हैं। अब थ्योरी देख लेते हैं थोड़ी सी इसकी। थ्योरी क्या बोल रही है?
थ्योरी कह रही है द लिम्फेटिक और लिम्फॉइड सिस्टम, लिम्फेटिक को ही लिम्फॉइड कह सकते हैं, बहुत आराम से पढ़ा रहा हूं जिससे कि लिम्फेटिक सिस्टम वाला पार्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। Consist of a fluid called lymph, ठीक है ना। जो लिम्फेटिक सिस्टम है और या लिम्फॉइड सिस्टम है उसके अंदर एक फ्लूइड भरा होता है जिसको कि हम lymph कहते हैं। अब ये lymph क्या चीज है, कहां से बनता है, इसका भी डिस्कशन करेंगे आगे चल के। इसके अंदर एक lymph होता है, वेसल्स होते हैं जिसको कि हम लोग लिम्फेटिक वेसल्स कहते हैं, डेट ट्रांसपोर्ट द lymph, ये लिम्फेटिक वेसल lymph को ट्रांसपोर्ट करता है। A number of structures and organ, कई सारे स्ट्रक्चर और ऑर्गन होते हैं कंटेनिंग लिम्फेटिक टिश्यूज, जिसके अंदर लिम्फेटिक टिश्यू पाए जाते हैं, एंड रेड बोन मैरो। अगर देखा जाए कायदे में तो ये इसके एक तरह से पार्ट, इसके अंदर काउंटिंग आ जाएगी, ये सारे इसके कंपोनेंट में काउंट होते हैं। अब थोड़ा सा और आगे पढ़ते हैं। Most components of blood plasma, blood का प्लाज्मा हम लोग डिस्कस कर चुके हैं ब्लड कंपोजिशन में, नहीं याद पॉज करें, ब्लड कंपोजिशन देखें जाके फिर से। Most component of blood plasma filter, जो ब्लड का प्लाज्मा होता है वो फिल्टर करता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा बताता हूं मैं, अ, ठीक, जैसे ब्लड कैपिलरीज है, इसके अंदर क्या फ्लो कर रहा है, ब्लड फ्लो कर रहा है, और यहाँ पे क्या है, प्लाज्मा भी है। इसके अंदर से बहुत सारी चीजें ना फिल्टर होकर आ जाती हैं, आगे इसको और डिटेल में देखेंगे। यहाँ पर क्या मौजूद है, सेल्स मौजूद हैं, ये क्या है, सेल्स मौजूद है। तो प्लाज्मा से बहुत सारी चीजें क्या क्या चीजें फिल्टर होती है बात करेंगे उसका बाद में। यहाँ से बहुत सारी चीजें फिल्टर होकर के इधर आ जा रही हैं, तो यहाँ पर जो फिल्टर होकर के चीजें आ जाती हैं, बस इसी को हम लोग क्या कहते हैं, lymph कहते हैं। Blood vessels, this is capillary actually कह लो या ब्लड वेसल कह लो। ब्लड वेसल में भी क्या है, ये कैपिलरी है, क्या है ये, कैपिलरी है। ब्लड कैपिलरी और ये सेल्स के बीच में जो फ्लूइड भरा हुआ है जिसको हम lymph कहते हैं, या इसी को हम लोग एक और नाम से बुलाते हैं, थोड़ा सा और आगे कर दूं मैं, इसी lymph को एक और हम चीज कहते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड। इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल मतलब जो बीच में भरा हुआ है दो चीजों के, इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कह देते हैं, ठीक है ना। अब वैसे एक्चुअल में अभी ये lymph नहीं है। lymph कब हो जाता है, जब यहां से, अब यहां से क्या है, एक जस्ट डायग्राम समझाने के लिए बना देता हूं मैं। यहां से ना वो होती है एक तरह से, ऐसे मान लो इस टाइप से, ये मान लो आ, ये लिम्फेटिक कैपिलरीज, क्या है ये, लिम्फेटिक कैपिलरीज। यहां से अभी ये क्या है, अभी ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड है। जब ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड यहां से यहां आ जाएगा। अब जैसे ही लिम्फेटिक कैपिलरी या lymph वेसल में आ गया, अब यहां पर ये क्या कहलाता है? lymph कहलाता है। यानी कि सेम फ्लूइड, वही फ्लूइड जब यहां मौजूद है तो इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहलाता है। यही फ्लूइड जब इस कैपिलरी में चला गया, अभी कैपिलरी में कैसे जाता है इसकी बात करूंगा, थोड़ा सा हिंट दे दूं मैं। यहां पर ना इस तरीके से वो रहते हैं, इस तरह से ना हल्की सी ओपनिंग रहती है, तो इन ओपनिंग के थ्रू होता हुआ, ये ओपनिंग देख रहे हो, इन ओपनिंग से होता हुआ फ्लूइड इसके अंदर भर जाता है और ये फ्लूइड फिर आगे पास हो जाता है। अभी पूरी डिटेलिंग देखेंगे इसकी हम लोग, ठीक है। तो ये lymph इस तरीके से यहां पर क्या है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड है जो इस प्लाज्मा से, फिर से सुनना, ब्लड प्लाज्मा या ब्लड से चीजें फिल्टर होती हैं यहां पर कुछ, वो क्या कहलाती हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। यही इंटरस्टिशियल फ्लूइड जब कैपिलरी में, लिम्फेटिक कैपिलरी में चला जाता है तो क्या कहलाता है, lymph कहलाता है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो देखते हैं यहां पर क्या बोल रहा है ये। Most component of blood plasma filter, blood plasma ज्यादातर फिल्टर हो जाता है थ्रू ब्लड कैपिलरीज। कैपिलरीज पता ना, जो सबसे महीन वाला पार्ट होता है, आर्टरी, आर्ट्रियोल, देन कैपिलरीज, ठीक है ना। और डिटेल में आएंगी कैपिलरी की बातें जब हम लोग ब्लड वेसल पढ़ेंगे। Capillaries wall to form interstitial fluid. तो जब यहां से ये छना तो क्या बना, ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड बना। After interstitial fluid passes into lymphatic vessel, जब यही फ्लूइड कहां चला गया, Lymphatic वेसल में आ गया। ये वाला फ्लूइड कहां आ गया, Lymphatic वेसल में, तो ये क्या कहलाया, lymph कहलाया, ठीक है ना। Lymphatic vessel it is called lymph. अब इसको हम लोग lymph कहते हैं। lymph का मतलब होता है क्लियर फ्लूइड। ये फ्लूइड जो होता है क्लियर होता है, एकदम ट्रांसपेरेंट टाइप का, ठीक है। अब आगे आते हैं, the major difference between the interstitial fluid and the lymph. सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है lymph और इंटरस्टिशियल फ्लूइड में, है ना। इंटरस्टिशियल फ्लूइड ये रहा और lymph जो इसके अंदर आ गया, तो लोकेशन का अंतर है केवल। किसका अंतर है, लोकेशन। एक interstitial fluid is found between the cell, cells के बीच में पाया जाता है, उसको हम लोग इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोल देते हैं। And lymph is located within lymphatic vessel, जो lymph है वो Lymphatic वेसल के अंदर पाया जाएगा, तो उसको हम lymph बोल देंगे। इतना सा अंतर है। बात समझ में आई? या Lymphatic वेसल में पाया जाए या Lymphatic टिश्यूज में पाया जाए तो उसको हम लोग lymph बोल देते हैं। आगे देखें, lymphatic tissue is a specialised form of reticular connective tissues. कह रहा है जो Lymphatic टिश्यूज होते हैं वो एक खास प्रकार के रेटिकुलर जालनुमा टिश्यू होते हैं that contains large number of lymphocytes. In tissues के अंदर हम देखेंगे जब आगे पढ़ेंगे स्प्लीन और lymph नोड्स, ये अपने कोर्स में भी है, इनके अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में क्या पाए जाते हैं, लिम्फोसाइट्स पाए जाते हैं, यानी कि बी और टी लिम्फोसाइट्स, ठीक है। अब lymphocytes are agranular white cells, अब ये बात हम जानते हैं, पढ़ चुके हैं जो हमने ब्लड वाला चैप्टर पढ़ा था, ठीक है ना। लिम्फोसाइट्स क्या होते हैं, एग्रेनुलर व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं। Two types of lymphocytes participates in adaptive immune system, जो दो टाइप के लिम्फोसाइट्स हैं, कौन कौन से हैं, B cells and T cells. ये बातें कुछ पुरानी वाली हैं जो हम लोगों ने ब्लड में पढ़ी थी। मेरे ख्याल से बात क्लियर हो रही होगी Lymphatic system क्या होता है, उसके क्या कंपोनेंट है और ये कौन से उसके अंदर सेल है, ठीक है ना। काफी हद तक lymph को भी हमने डिस्कस कर लिया कि lymph बनता कैसे, अभी वो आगे भी आएगा। तो this is the component of lymphatic system. Question आएगा तो इतना लिखेंगे पर्याप्त रहेगा। अब फंक्शंस ऑफ Lymphatic system, इसका मेन फंक्शन क्या है, ड्रेन एक्सेस इंटरस्टिशियल फ्लूइड। अब तुम लोगों ने देखा होगा कई बार हाथ पैर सूज जाते हैं, तो हाथ पैर सूजने का मतलब ही यही होता है। क्या होता है हाथ पैर सूजने का मतलब, कि ये देखो ये ब्लड वेसल्स है, ठीक है ना, और ये क्या है, सेल्स हैं। जब यहां से बहुत ज्यादा फ्लूइड निकल के यहां आ जाएगा, तो यहां पे जब निकल के आ जाएगा तो अब क्योंकि ब्लड वेसल से निकल के कहां आ गया, बाहर आ गया सेल्स में, तो यहां पर उस हिस्से का जो पार्ट होगा, हाथ या पैर हमारा सूज जाता है, स्वेलिंग आ जाती है। अब जो हमारे पास वो होती हैं Lymphatic कैपिलरीज, मान लो ये Lymphatic कैपिलरीज हैं। अब क्या होगा, जो यहाँ पे जो lymph है, ये वाला जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, यहाँ प्रेशर लगता है और ये इस तरीके से अंदर एंटर कर जाता है, यहाँ से एंटर अंदर एंटर कर गया, फिर ये आगे चलने लगता है, तो फिर यहाँ का जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है वो कम हो जाएगा और वापस से स्वेलिंग कम हो जाती है। तो कह रहा है ड्रेन्स एक्सेस इंटरस्टिशियल फ्लूइड, यहां पर जो एक्स्ट्रा भर गया है उसको ड्रेन कर लेगा, है ना, निकाल के ले जाता है, खींच के ले जाएगा, ठीक है। तो क्या कह रहा है, Lymphatic vessels drain excess interstitial fluid from tissue space, है ना, टिश्यू और सेल का जो जगह है वहां से निकाल करके, वहां से निकाल करके from tissue space and return it to the blood, वापस से उसको ब्लड में मिलाता है। अच्छा, ब्लड में कैसे मिलाता है, अभी हम वो पार्ट आगे देखेंगे कि वापस से इसको जो फ्लूइड जो ब्लड से निकला है वो वापस ब्लड में ही मिल जाता है जाकर के। ध्यान रखेंगे कैसे मिलता है वो आगे देखेंगे अभी हम लोग। This function closely links it with the cardiovascular system. ये वाला जो फंक्शन है कि वापस से उसको ब्लड में मिला दे, तो कहीं ना कहीं कार्डियोवास्कुलर सिस्टम से लिंक करवा रहा है इसको। In fact without this function the maintenance of circulating blood volume without would not be possible. जो ब्लड का वॉल्यूम को मेंटेन करना होता है ना, कि ब्लड से बार बार क्या होता है, अभी हमने यहाँ डिस्कस किया कि ब्लड से चीजें बार बार छन जा रही हैं, तो ब्लड का वॉल्यूम कम पड़ जाएगा। हमको सबको पता है ब्लड कितना होता है, लगभग पांच लीटर होता है हमारी बॉडी में। यहां से जो चीज निकल रही है, अगर वापस ये चीज निकल करके ब्लड में नहीं पहुंचेगी तो ब्लड का वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, दिक्कत कर जाएगा। तो कहीं ना कहीं यहां पे दो काम कर रहा है, एक्सेस इंटरस्टिशियल फ्लूइड को क्या कर रहा है, निकाल के ले जा रहा है और ब्लड वॉल्यूम को मेंटेन कर रहा है। ट्रांसपोर्ट डाइटरी लिपिड, ये अभी हमने डिस्कस किया था कि जो हमारा इंटेस्टाइन, जो हम फैट खाते हैं वहां से जो लिपिड्स होते हैं, फैटी चीज होती है, उनको ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प कर रहा है। Lymphatic vessels transport lipids and lipid soluble vitamin A, D, E and K absorb by the gastrointestinal tract. तो कहीं ना कहीं जो फैट या फैट सॉल्युबल विटामिन है उसको ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है कौन, Lymphatic system.
तो ये तीन function very important. Now carries out immune response, ये तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारी बॉडी में जितना भी इम्यून रिस्पॉन्स है, जितनी भी इम्यूनिटी है, किसके द्वारा प्रोवाइड की जा रही है? इस Lymphatic system के द्वारा। तो lymphatic tissue initiate highly specific responses directed against the particular microbes और एबनॉर्मल सेल्स, ठीक है ना। जो, जो एबनॉर्मल सेल्स हैं या माइक्रोब्स हैं उनके खिलाफ एक खास रिस्पॉन्स चालू करता है ये कौन? हमारा Lymphatic system. तो ये तीन फंक्शन ये अपने कोर्स में है, आईएमपी है, इसको पक्का पढ़ेंगे। इसका जो कंपोनेंट है ये अपने कोर्स में है, इसको ध्यान से पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट है अपने पास, ठीक है ना। ऊपर का जो पार्ट था वो इंट्रोडक्टरी पार्ट था, लेकिन वो यहाँ बेशक काम में ना आए, उसमें से वन मार्क्स क्वेश्चन आ सकते हैं और वो दूसरे टॉपिक से लिंकअप है, तो वो भी कहीं ना कहीं जरूरी है। तो मेरे ख्याल से यहां तक बातें क्लियर हो गई, ठीक है। आगे आते हैं। अब देखो एक चीज समझना, lymphatic vessels and lymph circulation, ठीक है, जो उसमें कंपोनेंट था उसका Lymphatic वेसल्स, यहां पर थोड़ा सा उसकी डिटेलिंग करेंगे, उसको भी थोड़ा समझ लेते हैं। तो यहां पर एक चीज समझना, कुछ लोग बच्चे भी कंफ्यूज होंगे कि Lymphatic वेसल्स कैसे क्या, तो बात को समझो बेटा, जहां जहां देखो, जहां जहां हमारी आर्टरीज जा रही हैं, यानी कि ब्लड वेसल्स जा रही हैं, ठीक है, रेड का मतलब यहां ऑक्सीजन ज्यादा है, ब्लू का मतलब यहां ऑक्सीजन मतलब दे चुका है, सप्लाई कर चुका है। उसी के साथ साथ हमारी ग्रीन देख रहे हो, ये जो ग्रीन वाला पार्ट है ये हमारा क्या है, ये हमारी Lymphatic कैपिलरी है। ग्रीन वाली क्या है, जहां जहां ब्लड कैपिलरीज है वहां वहां Lymphatic कैपिलरीज भी साथ चलती हैं। तो देखो ब्लड आया, ब्लड आया, ब्लड से फ्लूइड निकल गया बाहर, बात समझ रहे हो, और वो फ्लूइड कहां चला गया फिर कैपिलरी में चला गया, Lymphatic कैपिलरी में। ब्लड आया, ब्लड आया, ये ब्लड आया और यहां से ये ब्लड यहां निकला ये फ्लूइड, और ये फ्लूइड कहां चला गया हमारा, अच्छा अभी इसमें इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो कैपिलरी से जो ब्लड कैपिलरी है यहां से फ्लूइड निकल जाता है, ठीक है, और वो कहां चला जाता है, Lymphatic कैपिलरी में चला जाता है। साथ साथ चलते हैं। अब देखो थोड़ा सा और डिटेल देख लें, यही डिटेल जो मैं वहां पीछे दिखा रहा था, तो यहां पर मेरे पास बैक चले, हाँ ये जो डायग्राम मैं यहाँ दिखा रहा था वही डायग्राम यहाँ पर अब थोड़ा सा मैंने ये वाला सेम डायग्राम, ये डायग्राम समझाने की कोशिश कर रहा था मैं, यही डायग्राम अब ये है, समझना बात को जरा समझा दूं जरा मैं, फिर इसको रीड करते हैं। ओके देखो जरा, ये क्या है, सेल्स हैं, these are cells, tissue cells, ठीक है ना। अब क्या है, मान लो टिश्यू सेल्स है यहाँ पर, तो यहाँ पे मैं बना देता हूं इस तरीके से, ये क्या होगी यहाँ पर ब्लड कैपिलरीज है, ठीक है ना। यहां से क्या है, फ्लूइड निकल चुका है, और वो फ्लूइड कहां आ गया है, सेल्स के बीच में आ गया है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड, यानी कि ब्लड कैपिलरी से निकल निकल के फ्लूइड आ चुका है, और उस फ्लूइड का नाम क्या है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो अब यहां भरा हुआ है। अब जरा गौर से देखना, जो चीज समझाना चाह रहा हूं, ये जो कैपिलरी है This is the endothelium of lymphatic capillary, यानी कि एंडोथेलियम मतलब जो सबसे अंदर की परत होती है। और ये देखो यहाँ पे ऐसा कट लगा हुआ है, ये ये ऐसा और फिर ये ऐसा गैप है, ये फिर ये ऐसा और फिर ये ऐसा, ये गैप है। इन्हीं गैप के अंदर से कौन, जब बाहर से प्रेशर लगता है, जब बाहर से प्रेशर लगता है, ये फ्लूइड जब ज्यादा हो जाता है तो बाहर से प्रेशर लगता है, ये खुल जाते हैं और ये सारा इंटरस्टिशियल फ्लूइड किसमें, किसके अंदर आ गया, ये इसके लिम्फेटिक, ठीक है ना, जो लिम्फेटिक कैपिलरीज हैं इनके अंदर घुस गया। अब फिर जब यहां प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, यहां प्रेशर कम होगा, तो यही फ्लूइड फिर लिम्फेटिक कैपिलरी में आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, इस तरीके से फिर ये आगे बढ़ेगा। बात समझ में आई? These are the cell, इसके आजू बाजू में ब्लड वेसल्स है, यहां से फ्लूइड निकल के आ चुका है। अब यहां जब प्रेशर बढ़ जाता है तो ये वॉल्व ऐसे खुल जाते हैं, तो देखो यहां से इस तरीके से ये अंदर जा रहा है ये, फिर यहां प्रेशर जाता है तो फिर ये आगे बढ़ेगा। इस टाइप से फाइनली जो ये एंड है एक तरह से किसका, लिम्फेटिक कैपिलरी का एंड है, ये छोर है, ठीक है। ये एंकरिंग फिलामेंट होते हैं जिसको पकड़ के रखते हैं कि ज्यादा ये हिले डुले नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से फिर ये फ्लूइड अंदर जाता है। तो समझ में आए किस तरीके से इंटरस्टिशियल फ्लूइड को lymph कैपिलरीज अपने अंदर ले रही हैं, ये कॉन्सेप्ट है यहां पे केवल इस फ्लूइड को कैसे ये lymph कैपिलरी के अंदर जा रहा है। पढ़ लें, आगे आते हैं। Lymphatic vessels begins as lymphatic capillary. जो लिम्फेटिक वेसल है कहां से शुरुआत होती है, बिगिन, ये शुरुआत हो रही है लिम्फेटिक कैपिलरी से, है ना, लिम्फेटिक कैपिलरीज, ये इसकी शुरुआत ही यहां से होती है, इसकी शुरुआत यहां से होती है, फिर आगे जाकर के पूरा ये एकदम सर्कुलेटरी सिस्टम टाइप बन जाता है, ठीक है। These capillaries which are located in the spaces between the cells, ये कहां मौजूद है, ये कैपिलरीज देख सकते हैं जो सेल के बीच में स्पेस है ये यहां पे मौजूद है। Are closed at one end, एक, ठीक है, एक तरफ क्लोज होती हैं, ठीक है। Lymphatic capillaries unite to form large lymphatic vessels, ठीक है ना, यही कैपिलरीज आगे जाके जुड़ेंगी और बड़ी वेसल बन जाती हैं, विच रिसेंबल स्मॉल वीन्स, जो हमारी ब्लड वेसल की वीन्स होती हैं उसको उसकी तरह मिलती जुलती दिखाई पड़ती हैं इन स्ट्रक्चर में, but have thinner wall, but इसकी वॉल्स क्या हैं, पतली होती हैं और ये इसके अंदर वॉल्व ज्यादा होते हैं। वॉल्व का मतलब क्या है कि इस तरीके से मान लो एक बार कैपिलरी यहाँ पे आ गया तो ये वॉल्व होंगे इस यहाँ पर इस टाइप से, lymph वापस बैक नहीं आएगा, जो lymph आगे चला गया वो बैक नहीं आएगा, बहुत सारे वाल्व होते हैं इसके अंदर, क्लियर है। At interval along the lymphatic vessel lymph flow through lymph nodes, जगह जगह पर हम देखेंगे इसको, यहां पर उसका डायग्राम नहीं है, बताता हूं मैं। जैसे यहां से इकट्ठा हो गया, मान लो ये इस तरह से जगह जगह पर ना lymph नोड पाए जाते हैं इस टाइप से, इसके अंदर बहुत सारी कैपिलरी फिर आगे निकल रही हैं। मान लो ये हाथ मान लेते हैं ये, ठीक है, तो यहां से निकला ये और यहां पर ये क्या lymph नोड होता है, क्या होता है ये lymph नोड होता है, इसके अंदर एंट्री करेगा lymph और फिर इस lymph नोड से फिर आगे जाएगा। तो एक्चुअल में जो lymph नोड होता है वो क्या होता है, हमारा फिल्टर वाला पार्ट काम करता है। किसका काम करता है? फिल्टर का। देखेंगे अभी उसको आगे जाकर के। फिल्टर क्या कर रहा है, कोई माइक्रोब्स वगैरह है, कोई पैथोजन वगैरह है, उसको फिल्टर कर देता है ये, ठीक है। कैसे करता है उसको समझेंगे बाद में आगे जाकर के जब उसके बारे में बात आएगी। तो फिलहाल समझते हैं क्या बोल रहा है ये। एट इंटरवल, जगह जगह पर, अलोंग द लिम्फेटिक वेसल, पूरी लिम्फेटिक वेसल में lymph flows through the lymph node. Lymph जो है lymph नोड के थ्रू फ्लो करता है। lymph नोड क्या होता है? इनकैप्सुलेटेड, उसके ऊपर कवरिंग होती है, बीन शेप का होता है, organ consisting of masses of B cells and T cells, उसके अंदर भर भर के मासेस ऑफ बहुत सारा बी सेल्स और टी सेल्स होता है। तो एक्चुअली होता है कि ये सब यहीं से निकल के आया होता है, कोई एंटीजन वगैरह होता है वो भी निकल के आ जाता है इसके अंदर, ठीक है ना। वो उसको एंटीजन को लेके जा रहा है, वो एंटीजन सबसे पहले lymph नोड के अंदर, lymph नोड कहेगा अच्छा, बी सेल कहेगा अच्छा तुम बाहरी, तुम आ गए हमारे घर के अंदर, अभी रुको तुम्हें बता रहे, और फिर वहां से लड़ाई चालू होती है और फिर वो पूरी बॉडी में फैलना चालू होते हैं, ठीक है। फिर बी सेल टी सेल और अपने सैनिक को बुलाएगा, जो हमने बातचीत कर रखी बी और टी सेल्स के बारे में, वो अपने और सैनिक को बुलाएगा और फिर पूरी बॉडी में इवन ब्लड के अंदर भी उसको फैला देता है अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये कहानी इसकी एक अलग होगी, इसको और डिटेल में देखेंगे जब lymph नोड पढ़ेंगे। इन द स्किन, स्किन के अंदर lymphatic vessels lie in the subcutaneous tissue, जो हमारी स्किन होती है यहाँ पे सबक्यूटेनियस टिश्यू होता है वहां पाए जाते हैं, and generally follow the same route as vein, और वही रास्ता अपनाते हैं। देखो देख रहे हो जो वीन अपना रास्ता अपनाती है, वीन्स होती है ना ब्लड वेसल में, वही रास्ता अपनाती है, उसी उसी रास्ते चलती रहती है ये, ठीक है। Okay, lymphatic vessels of the viscera, viscera क्या होता है? जो हमारा ये लंग्स ये सब ये वाला पार्ट होता है, यहाँ पे जो पाई जाती है। विसरा जनरली फॉलो आर्टरी, यहाँ पर जो लिम्फेटिक वेसल वो आर्टरी को फॉलो करती हैं, फॉर्मिंग प्लेक्सस। प्लेक्सस का मतलब होता है नेटवर्क, ये वर्ड याद रख लो, आगे आएगा बार बार, इस चैप्टर में नहीं आगे कभी आता रहेगा। नेटवर्क से बना लेती है आर्टरी के आसपास, ठीक है ना, कौन? Lymphatic vessels. अब tissue that lack lymphatic capillary, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाता है तुम्हारा, वन मार्क्स के लिए भी हो जाता है। वो टिश्यू जहां जहां लिम्फेटिक कैपिलरीज नहीं पाई जाती हैं, उसमें कौन कौन सी है? एवस्कुलर। भाई जहां पे ब्लड ही नहीं होगा तो वहां पे होने का फायदा क्या? तो एवस्कुलर मतलब जहां ब्लड नहीं है, सच एज कार्टिलेज, कार्टिलेज पता ना बोने पड़ा है हमने, ठीक है। एपिडर्मिस, ये हमारी ऊपर की स्किन आ गई, इसको छील लेते हैं, खाल उतार लेते हैं, ये देख हम लोग कई बार ऐसे छील देते हैं तो खाल उतर आती है, वहां पे है ही नहीं blood. And the cornea of the eye, आंख की जो कॉर्निया वहां पे ब्लड वेसल नहीं होती है। Portion of the spleen, spleen का कुछ पोर्शन है, एंड रेड बोन मैरो, ये वो जगह है जहां पर कि हमारे पास क्या नहीं पाई जाएंगी, लिम्फेटिक कैपिलरीज नहीं होती हैं। क्लियर है बातें? अब जो लिम्फेटिक कैपिलरीज है इनकी थोड़ी और डिटेलिंग कर लें। वो लिम्फेटिक वेसल्स, ठीक है ना, लिम्फेटिक वेसल्स और उसका सर्कुलेशन को थोड़ा सा समझ रहे हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर हम और बारीक आते हैं लिम्फेटिक कैपिलरी, बिल्कुल इस पॉइंट पर आ गए हम लोग। अब lymphatic capillary have greater permeability than blood capillaries. अब इसको ब्लड से ब्लड कैपिलरी जो होती है उससे कंपेयर करवा दिया, इसकी परमेबिलिटी ज्यादा होती है। परमेबिलिटी का मतलब क्या है कि काफी सारी चीजें अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लीजिएगी, मतलब अपने अंदर ले लेगी।
And thus can absorb large molecule such as protein and lipid. तो काफी ज्यादा मात्रा में सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेती है, इसलिए ब्लड से जो भी कुछ यहाँ निकलता है वो सब अपने अंदर ले जाकर के आगे ट्रांसफर कर देती है। Lymphatic capillaries are also slightly larger in diameter, ये हल्की सी चौड़ी भी होती है then blood capillary, blood capillary comparison में, and have a unique one way structure that permit interstitial fluid to flow into them but not out. और एक one way structure, one way structure हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। देखो दिखाता हूँ मैं इसको थोड़ा इरेज करूं। अब देखो वन वे स्ट्रक्चर से क्या मतलब है, ब्लड आया मतलब जो lymph है वो अंदर तो घुसा, लेकिन अगर lymph वापस आने की कोशिश करेगा तो दरवाजा देख रहे हो ऐसे, ये ऐसा बंद हो जाएगा, कि यहाँ प्रेशर पड़ेगा तो ऐसे बंद हो जाएगा, तो वापस नहीं निकल सकता है। तो वन वे ट्रैफिक हो गया, ये वन वे रास्ता। अंदर तो घुसा लेकिन अगर बाहर निकलने की कोशिश करेगा तो प्रेशर पड़ के ये ऐसा फ्लैप है ना, ये, ये ऐसे प्रेशर पड़ेगा तो ऐसे हो जाएगा, तो ये वन वे रास्ता है। क्लियर है बातें? वन वे का मतलब समझ में आया? Okay. The ends of endothelial cell that makes up the wall of lymphatic capillary overlap. तो कह रहा है साफ से जो एंड होता है ना, ये देखो एंड हो रहे हैं, ये, ये ओवरलैप है, ये यहां तक है और ये इसके अंदर है, ये ओवरलैपिंग हो रखी है, ये और ये ओवरलैप होता है ना एक के ऊपर एक, तो ये ओवरलैपिंग हो, हो रखी है, ठीक है। When pressure is greater in the interstitial fluid than in lymph, the cells separate slightly like the opening of one way swing, uh, swinging door. कह रहा है बाहर की तरफ जब प्रेशर ज्यादा होता है, जो मैं समझाया था अभी, यहाँ प्रेशर ज्यादा होगा तो ये ऐसे अंदर की तरफ दब जाएगा और फ्लूइड अंदर चला जाएगा, ठीक है। When pressure is greater inside the lymphatic capillary, the cells adhere more closely and lymph cannot escape back. जब यहाँ प्रेशर ज्यादा होता है तो ये वापस ऐसा हो जाएगा, तो lymph वापस नहीं जाता है, ठीक है, कैनॉट एस्केप बैक, वापस जा पाएगा into the interstitial fluid. The pressure is relieved, अब ये प्रेशर हल्का हो जाएगा as lymph move further down the lymphatic capillary. अब जैसे ही यहां से lymph आगे जाएगा तो यहां प्रेशर क्या हो जाएगा, हल्का हो जाएगा, यहां प्रेशर फिर ज्यादा होगा, फिर ये अंदर जाएगा। तो ये पूरा इसका सिस्टम दिखा रखा है किस तरह से जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है वो lymph कैपिलरी के अंदर घुस रहा है। When excess interstitial fluid accumulate and causes tissue swelling, तो क्या कह रहा है, जब बहुत ज्यादा इंटरस्टिशियल फ्लूइड इकट्ठा हो जाएगा, एक्यूमुलेट हो जाएगा एंड कॉजेस टिश्यू स्वेलिंग, और टिश्यू को स्वेल कर देता है ना, हाथ पर सूज जाते हैं। The anchoring filament are pulled, जो एंकरिंग फिलामेंट है, ये वाले जो फिलामेंट है ये खींचे जाते हैं, ऐसे खींचे जाएंगे तो गैप हो जाएगा, बहुत ज्यादा गैप हो जाएगा तो फटाफट फटाफट सारा फ्लूइड अंदर जाएगा और यहां सूजन कम होती है फिर, ठीक है। Anchoring filaments are pulled making the openings between cells even larger. अब जो ओपनिंग है जब ये पुल्ड हो गए हैं तो ये ओपनिंग और बड़ी हो जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से, अ, इंटरस्टिशियल फ्लूइड बहुत जल्दी से अंदर मूव करेगा, ठीक है। Larger so that more fluid can flow, ठीक है ना, so that more fluid can flow into the lymphatic capillary. अब जब ओपनिंग बढ़ गई है तो और ज्यादा lymph जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है वो अंदर मूव कर जाएगा।
In the small intestine special, अब बात करते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन की। In the small intestine specialised lymphatic capillaries called lacteals, ये वर्ड याद रखेंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम में भी आएगा। खास तरह की लिम्फेटिक कैपिलरीज होती है जिसको हम लैक्टील्स कहते हैं। कैरी डाइटरी लिपिड्स, ये जो लैक्टील्स होती हैं ये डाइटरी लिपिड्स जो हमारी डाइट में खाई है हमने लिपिड्स, उसको कैरी कर जाते हैं into lymphatic vessels, lymphatic vessel के पास लेके जाएंगे and ultimately into the blood. तो लैक्टील्स की हेल्प से पहले जो फैट है वो लिम्फेटिक वेसल में आता है, लिम्फेटिक वेसल से ब्लड में जाएगा। ये भी पढ़ेंगे हम लोग किस तरह से फैट ट्रांसफर होता है डाइजेस्टिव सिस्टम में। The presence of these lipids causes the lymph draining from the small intestine. अब the presence of these lacteals, uh, these lipids causes the lymph. अब ये जो मौजूदगी है प्रेजेंस ऑफ these lipids, इस लिपिड्स की वजह से जो lymph निकल रहा है कहां से, स्मॉल इंटेस्टाइन से, है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन से जो lymph ले आगे बढ़ रहा है वो क्रीमी अपीयर होता है, क्रीमी वाइट लिपिड की वजह से। Such lymph is referred to as chyle, और ऐसे, अ, lymph को हम काइल कहते हैं। Elsewhere otherwise lymph is clear pale yellow fluid. Lymph जो होता है वो क्लियर पेल येलो कलर का फ्लूइड होता है, क्लियर होता है और पेल येलो होता है, ठीक है। ये क्रीमी वाइट होता है जो इंटेस्टाइन से निकल रहा होता है। कौन? lymph. lymph जो इंटेस्टाइन से निकलता है किसको लेकर निकल रहा होता है? लिपिड्स को लेकर निकल रहा होता है, इसीलिए वो क्रीमी वाइट दिखाई पड़ता है। क्लियर है? आगे आते हैं। Now formation of lymph, कहीं ना कहीं हमने एक तरह से समझ लिया है कि lymph कैसे फॉर्म हो रहा है, थोड़ा सा और देखते हैं। Formation and flow of lymph, तो देखो यहां पे हम बात कर ले, अब थोड़ा सा यहां पे समझने की बारी आ गई है तो समझते हैं। देखो हार्ट, हार्ट से क्या आती है? आर्टरी, आर्टरी से आर्ट्रियोल, आर्ट्रियोल से कैपिलरी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है तुम्हारे पास, समझाता हूं क्या क्वेश्चन है। ये है आर्टरीज जो ब्लड लेकर के आ रही हैं, क्या लेकर के आ रही हैं? ब्लड लेकर के आ रही हैं। कौन? आर्टरी, these are arteriole, ठीक है। ये क्या है? कैपिलरी है, ठीक है। अब ये क्या है? विनियोल है, ठीक है, यानी कि ये है, इसको मैं अगर बताता हूं मैं, एंड ये क्या है? वीन्स, ये क्या है? वीन। अब हम क्या समझ रहे हैं यहां पर, बात समझना, पुरानी बात को किसी को कंफ्यूजन हो रही है तो यहां वीडियो पॉज कर ले, पिछली बात को एकदम से रिकैप कर ले। अब हम यहां और अच्छे से पढ़ेंगे formation and flow of lymph, उसको और अच्छे से पढ़ेंगे। कहीं ना कहीं lymph कैसे बना एक्चुअली, वहां पे हमने देखा कि इंटरस्टिशियल फ्लूइड से अंदर कैसे गया, lymph का बनना नहीं देखा। lymph तो ये बनेगा कि जब इंटरस्टिशियल फ्लूइड में आया कैसे, जो आएगा ना वो बना हुआ है, वो कहलाएगा lymph. तो अब देखो होता क्या है यहां पर, ये जो एंड है ये है किसका? आर्टरी एंड, और ये जो एंड है ये है वीन एंड या वेन्यूल एंड, ठीक है ना। इन दोनों एंड पर जो डिफ्यूजन होता है उनका अंतर आता है, वो अलग-अलग चीजों के लिए क्या होता है, डिफरेंस कर जाता है। यानी इस एंड में कुछ अलग चीजें इजीली बाहर निकल आती हैं क्योंकि प्रेशर का डिफरेंस होता है। यहां और यहां प्रेशर का डिफरेंस होने की वजह से चीजों का जो आदान प्रदान होता है थोड़ा सा बदल जाता है। समझते हैं कैसे? देखो, देखो लिखा हुआ है ये टिश्यू सेल्स है, आर्ट्रियल एंड लिखा हुआ है, इसीलिए मैं बात समझा रहा था। क्या लिखा हुआ? आर्ट्रियल एंड, यानी कि ये वाला एंड जो बता रहा था मैं, ये वाला एंड, ये आर्ट्रियल एंड है, ठीक है। यहां पर क्या है, क्योंकि ब्लड आ रहा है बड़ी तेजी से तो प्रेशर ब्लड का बहुत ज्यादा होता है, थर्टी एम एम जी, और यहां पर जो ऑलरेडी फ्लूइड मौजूद है उसकी वजह से जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो केवल 21 एम एम एच जी होता है। तो कहीं ना कहीं इस तरफ का प्रेशर ज्यादा होता है, तो पानी, ऑक्सीजन, अमीनो एसिड, ग्लूकोज और तमाम चीजें, कुछ प्रोटीन्स वगैरह होती हैं, बहुत सारी चीजें यहां से निकल निकल के बाहर आ जाती हैं। और यहां क्या बन गया, ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड बन गया, ये दोनों तरफ निकलते हैं, ठीक है ना, नीचे भी ऊपर भी। तो क्या बन गया, ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड बना। किसकी वजह से बना? ये प्रेशर डिफरेंस की वजह से क्रिएट हो रहा है। काफी सारी चीजें बाहर निकल आती हैं, लेकिन जैसे ही हम वीन एंड की तरफ जाते हैं इस तरफ, तो होता क्या है, यहाँ पे प्रेशर कम हो चुका होता है, केवल कितना रह जाता है 15 एम एम, क्योंकि यहाँ से धीरे आता रहता है, आता रहता है, प्रेशर कम हो चुका है और ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ चुका है, क्योंकि बहुत सारी चीजें बाहर आ चुकी हैं, तो ऑस्मोसिस की वजह से ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ चुका है, दैट इज 21 एम एम एच जी। यानी कि हम कह सकते हैं ये तो यहां से लेकर यहां तक सेम है, लेकिन ब्लड प्रेशर 30 से जाते जाते 15 आधा ही रह जाता है। तो काफी सारी चीजें, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, वो वापस से क्या होती हैं, बैक चली जाती हैं। अभी वो हमारे टॉपिक में नहीं है कि क्या चीजें बाहर निकल रही हैं और क्या चीजें बैक जा रही हैं, ये अपने टॉपिक का डिस्कशन नहीं है। अपने टॉपिक का डिस्कशन ये है कि आखिरकार चीजें बाहर आई कैसे, चीजें ज्यादा बाहर आती हैं, अंदर कम जाती हैं, ठीक है। तो अब जो चीजें यहां बाहर आ गई हैं वो सब चीजें मिल करके क्या बनाती हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। और यही इंटरस्टिशियल फ्लूइड तो था जो lymph कैपिलरी के अंदर घुस करके lymph बना देता था। तो this is the formation of lymph. Clear हुई बातें, ठीक है। अब देखो ब्लड के अंदर सॉल्ट है, प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं, ठीक है ना, कार्बन डाइऑक्साइड है, वेस्ट है, वाटर है, काफी सारी चीजें हैं जो वापस यहाँ पे क्या हो रही है, बैक हो रही हैं, दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे थोड़ा सा इसकी डिटेलिंग कर लेते हैं हम लोग। तो कह रहा है most component of blood plasma such as nutrients, gases and hormones. काफी सारी चीजें हैं जिसमें न्यूट्रिएंट्स हैं, गैसेस हैं, हार्मोन्स हैं, filter freely through the capillaries. ये सब फ्रीली बड़े आराम से कैपिलरी से फिल्टर हो जाती हैं, सिर्फ कैपिलरी वाले पार्ट से फिल्टर होंगी, बात को समझना। यानी कि ये सब चीजें तुम सोचो आर्टरी या आर्ट्रियोल से फिल्टर होंगी तो यहां से फिल्टर नहीं होती, केवल capillary, capillary one cell thick होता है, यानी कि केवल एक सेल का ही बना हुआ होता है, ठीक है। इसकी डिटेलिंग आएगी अपना जब हम लोग पढ़ेंगे वस्कुलर सिस्टम। कैपिलरी में से बड़े आराम से चीजें फिल्टर होती हैं, उसके अलावा कहीं और से फिल्टर नहीं होती हैं। तो बहुत आराम से आ गई हैं। टू फॉर्म इंटरस्टिशियल फ्लूइड, लो बन गया हमारा क्या, आ, lymph के बनने की तैयारी हो रही है। तो इंटरस्टिशियल फ्लूइड कैसे बना है? कैपिलरी से चीजें छन के आ गई हैं, but more fluid filter out of blood capillaries then return to them by the reabsorption. कह रहा है फ्लूइड ज्यादा बाहर आ रहा है, मोर फ्लूइड फिल्टर आउट, ज्यादा फ्लूइड बाहर आ जाता है then compare to return to them by reabsorption. जो यहां पर जाके वापस रीअब्जॉर्प्शन हो रहा है वो उतना ज्यादा नहीं हो पाता है। द एक्सेस फिल्टर्ड फ्लूइड, जो ये एक्स्ट्रा फ्लूइड आ गया है अबाउट 3 लीटर पर डे, 3 लीटर रोज का कम से कम इकट्ठा होता है, ड्रेन्स इनटू लिम्फेटिक वेसल्स, ये चला जाता है लिम्फेटिक वेसल्स में एंड बिकम lymph. यहां से लेके यहां तक लिखना पड़ेगा जब lymph का फॉर्मेशन आएगा। Because अब आगे क्या बोल रहा है, अब कहानी अलग हो जाती है। lymph कैसे बना क्लियर हो गया, ये लिखना पड़ेगा फॉर्मेशन ऑफ lymph में। Because most plasma proteins are too large, plasma के प्रोटीन बहुत सारे बहुत ज्यादा बड़े होते हैं, to leave the blood vessel, इसलिए वो ब्लड वेसल को लीव नहीं कर पाते, छोड़ नहीं पाते हैं। Interstitial fluid contain only a small amount of protein, जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है उसके अंदर एक तो रेड ब्लड सेल और प्लाज्मा प्रोटीन्स नहीं आ पाए जाते हैं, ज्यादातर प्लाज्मा प्रोटीन नहीं पाए जाएंगे। जो रेड ब्लड सेल है वो तो होता ही नहीं, उसका साइज बहुत बड़ा होता है, कैपिलरी से आ नहीं सकता। जो बड़े बड़े प्रोटीन है वो भी नहीं आ पाते हैं, तो बहुत कम ना के बराबर प्रोटीन जो होता है छन के बाहर निकलती है। क्लियर है? Protein that do leave blood plasma can not return to the blood by diffusion. अब जो प्रोटीन निकल चुकी है वो वापस से जा नहीं पाती है, जो प्रोटीन है निकल चुकी है वो वापस नहीं जा पाती। कारण क्या है? उन प्रोटीन का यहाँ पे प्रोटीन का कंसंट्रेशन ज्यादा है अंदर, है ना, थोड़ी सी निकल पाई है, और यहाँ प्रोटीन का कंसंट्रेशन कम है तो वो जा ही नहीं पाती है क्योंकि वहां कंसंट्रेशन ज्यादा है। वही यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। प्रोटीन डैट डू लीव, जो छोड़ चुकी हैं ब्लड प्लाज्मा को, can not return to the blood, वो वापस ब्लड में नहीं जा पाती है by diffusion because the concentration gradient, यानी ग्रेडियंट पता ना क्या होता है, एक तरफ एक चीज ज्यादा एक तरफ कम। High level of protein inside blood capillaries, low level outside. तो ग्रेडियंट का मतलब हाई लेवल का प्रोटीन का जो कंसंट्रेशन होता है वो अंदर होता है, बाहर की तरफ प्रोटीन का कंसंट्रेशन कम होता है। अपोज सच मूवमेंट, इस टाइप के मूवमेंट को मतलब लो से हाई जाने में उसे रोक रहा है। The proteins can however move readily, ठीक है, through the more permeable lymphatic capillaries. बजाय इसके जो लिम्फेटिक कैपिलरीज हैं उनमें वो प्रोटीन बड़ा इजीली जा सकती है, तो वो लिम्फेटिक कैपिलरी में जाकर घुस जाती हैं इनटू द lymph और lymph बन जाती हैं। Thus an important function of lymphatic vessel is to return the lost plasma protein and plasma to the blood stream. इसीलिए lymph का एक और इंपॉर्टेंट फंक्शन बन जाता है कि जो प्लाज्मा से प्रोटीन निकल गई उसको वापस से ब्लड में जाकर के डाल दे। क्लियर है बातें? ठीक है, अभी कहां जाके डालता है वो पढ़ेंगे अभी। लाइक सम वीन्स, किसी वीन की तरह लिम्फेटिक वेसल कंटेन वाल्व, उसके अंदर वाल्व्स होती हैं which ensure the one way movement of lymph, जिससे कि lymph का एक तरफा मोशन बना रहे। Lymph drains into venous blood, ये देखो ये आ गया। lymph कहां ड्रेन हो रहा है? वीनस ब्लड में। ध्यान रखना, एक आर्टेरियल ब्लड होता है जो हार्ट से ब्लड को लेके चला, एक वो ब्लड होता है जो बॉडी से घूम करके ब्लड वापस हार्ट में आ रहा है, उस ब्लड को क्या बोलते हैं? वीनस ब्लड बोलते हैं। Through the right lymphatic duct, कहां से एंट्री ले रहा है ये? वीनस ब्लड के through right lymphatic duct and the thoracic duct at the junction of the internal jugular and subclavian veins. यहां पर एक जुगुलर और वीन होती है ये, ठीक है ना, यहां पर इस वीन के थ्रू, इसके थ्रू यहां पर क्या है, ये हार्ट के अंदर इंटरनल, ठीक है, तो इसके थ्रू यहां से होती हुई यहां हार्ट में एंट्री लेती है। Thus the sequence of fluid flow is blood capillaries. तो कहां से कहां फ्लूइड ओवरफ्लो कर रहा है, यानी कि lymph ब्लड कैपिलरीज, यानी ब्लड से कहां आया, इंटरस्टिशियल स्पेस में आया, जिसे हमने क्या कहा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहा। फिर लिम्फेटिक कैपिलरी में आया, जिसे हमने lymph कहा। फिर लिम्फेटिक वेसल में आ गया, जिसको हमने lymph कहा, है ना, कैपिलरी, कैपिलरी से वेसल्स बनी। फिर लिम्फेटिक ट्रंक, ट्रंक मतलब होता है जो एक साथ गुच्छा बनके बहुत बड़े वो बन जाते हैं, मतलब एक बड़ा चैनल बन जाएगा। और डक्ट, इसको हमने फिर lymph कहा। Junctions of the internal jugular, jugular होता है गर्दन के पास, एंड सब क्लेवियन, क्लेविकल होती है ना, एक क्लेविकल बॉन होती है, सब क्लेविकल इसके नीचे वाली एक वीन होती है, वहां से ब्लड क्या करता है, वापस एंट्री लेता है। तो देखो यहाँ पर डायग्राम होगा मेरे पास, ये देखो ये क्या है, लिम्फेटिक कैपिलरीज, ठीक है, कलेक्टिंग लिम्फेटिक वेसल्स कलेक्ट हो गए, lymph नोड है, ठीक है, lymph नोड से फिर फिल्टर होता हुआ वापस से थोरेसिक डक्ट, ये वापस से ये वीन है, ये ये क्या है, वीन, दिस इज आर्टरी, ये क्या है, आर्टरी, दिस इज वीन. तो वीन के थ्रू वापस से हार्ट में मिल जाता है ये सारा ब्लड। जो lymph नोड होती है वो फिल्टर कर देती है, उसके अंदर कोई एंटीजन वगैरह होता है, सॉरी हाँ एंटीजन है या पैथोजन है, तो उसको यहाँ पे खा पी के अलग कर देंगे और एक साफ सुथरा ब्लड वापस से हमारे हार्ट में चला जाता है। क्लियर है? तो देखो यहाँ पे दिखा रखा है थोड़ा सा, ये इस तरह से स्ट्रक्चर और क्लियर कट दिखाया हुआ है कि किस तरीके से फ्लूइड अंदर एंट्री ले रहा है। इसके अंदर ये लिम्फेटिक वाल्व एक तरफा, मतलब ऐसा तो जाएगा वापस नहीं जाएगा, ठीक है ना, जब हमारा lymph एक तरफ से आएगा लेकिन वापस नहीं जाता है। बात समझ में आ गई? तो अब सवाल ये आता है कि आखिरकार ब्लड से क्या क्या छन जाता है और lymph बन जाता है। तो काफी सारी चीजें हैं, ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, तो याद होना चाहिए, ठीक है। सॉलिड चार परसेंट होता है, छियानवे परसेंट वाटर होता है। ऑर्गेनिक सब्सटेंस में प्रोटीन्स हैं कुछ, एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, ठीक है, क्लॉटिंग फैक्टर, एंटीबॉडी, एंजाइम, ये खास खास प्रोटीन याद रखेंगे। लिपिड्स, काइलोमाइक्रोन, लाइपोप्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट में ग्लूकोज आ जाता है, अमीनो एसिड में all amino acid present in plasma सारे पाए जाते हैं। नॉन प्रोटीन नाइट्रोजन सब्सटेंस में यूरिया और क्रिएटिनिन पाया जाता है। इनऑर्गेनिक के अंदर sodium, calcium, potassium, chlorides, bicarbonate और अपने सेल्स तो होते ही हैं, मैक्रोफेजेस, प्लाज्मा सेल्स और मोनोसाइट सेल्स, ठीक है ना। तो ये कंपोजिशन बिल्कुल एज इट इज याद रख लेंगे। दो नंबर में आए, तीन नंबर में आए, ये चार्ट बना के चले आएंगे, पूरे नंबर मिल जाएंगे। पांच नंबर में आए तो भी ये चार्ट बना के आओ। क्लियर है? ओके, फंक्शन ऑफ lymph, तो कहानी तो समझ में आई गई है मेरे ख्याल से। तो अब इसका फंक्शन भी देख लें, lymph क्या होता है, कैसे बना, क्या क्या इसके अंदर पाया जाता है, सारी चीजें देख ली हम लोगों ने। मेन काम देख लेते हैं, act as a middle man. Actually इसे हम मिडल मैन ऑफ बॉडी कहते हैं। मिडल मैन का मतलब क्या है, आओ समझ लें। मिडल मैन का मतलब क्या है इसको समझते हैं। देखो ये क्या है, ब्लड कैपिलरी, ठीक है, यहां पर क्या है, cells, these are cells. Actually होता क्या है, ब्लड जो भी चीजें लेके आ रही है, खाना पीना, गैस, न्यूट्रिएंट्स और गैस में जैसे कि O2, ये सारा का सारा ना पहले यहां पर आता है। न्यूट्रिएंट, O2 जो भी चीजें हैं पहले कहां डिफ्यूज होंगी, डिफ्यूज टू इंटरस्टिशियल फ्लूइड, फिर इंटरस्टिशियल फ्लूइड से हमारे सेल के पास जाता है। इसी तरह जो भी वेस्ट होता है वो वेस्ट सेल से कहां जाता है, वेस्ट CO2 है और कोई वेस्ट है यहां और फिर यहां। तो इस इंटरस्टिशियल फ्लूइड से कोई भी चीज जाएगी तो आदान प्रदान होती हुई जाती है, तो इसीलिए इसको मिडिल मैन कहा जाता है, बीच का आदमी है ना, मझिया है ये, इनके इनके बीच में संपर्क करवाता है, तो इसी वजह से इसका नाम क्या पड़ गया, middle man of the body. Clear है? वन मार्क्स क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, नोट कर लेंगे इसको, ठीक है। Lymph act as a middle man which transport oxygen, food material, hormones वगैरह कोई लाने जाने वो भी etcetera to the body cells and bring carbon dioxide and other metabolic waste from body cells to the blood and then finally pour to the same to the venous system. और फाइनली उसको जाकर वीनस, वीनस मतलब वीन वाले सिस्टम में जाकर के वो पोर कर देता है, क्रो देता है उसको। बात समझ में आ रही है? Body cells are body cells are kept moist by lymph. Body cells moist कैसे रहते हैं? lymph की वजह से रहते हैं। lymph नोड्स प्रोड्यूस लिम्फोसाइट्स, जो नोड्स होते हैं वो लिम्फोसाइट प्रोड्यूस कर रहे हैं। Lymph takes lymphocyte and antibodies from the lymph node to the blood. जो lymph होता है वो वहां से उनको ले जाकर के ब्लड में डालता है, ठीक है। lymph नोड से उठाता है, ब्लड में डालता है, जिसके ब्लड में कोई एंटीजन या पैथोजन है तो उसको फिर किल करने का काम करेंगे। It destroys the invading, invading मतलब आक्रमण करने वाले, आक्रमण करने वाले जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है एंड फॉरेन पार्टिकल जो हमारे ऊपर आक्रमण कर रहे हैं उनको डिस्ट्रॉय करेगा। It absorb and transport fat and fat soluble vitamin from the intestine. ये पढ़ी लिख चुके हम पहले कि ये ट्रांसपोर्ट करता है फैट और फैट सॉल्युबल विटामिन को इंटेस्टाइन से। Lymphatic capillaries present in the intestinal villi are called lacteals. Again one marks important question है, लैक्टिल्स कहते हैं उसको हम लोग, which are associated with the absorption and transportation of fat and fat soluble vitamin. ठीक है, पहले ही पढ़ लिया हमने। It brings plasma proteins, macromolecule synthesized in the liver cell. ये क्या करता है, जो lymph है वो प्लाज्मा प्रोटीन मैक्रोमोलिक्यूल जो सिंथेसाइज हुए हैं लिवर के अंदर और जो हार्मोन्स प्रोड्यूस हुए हैं एंडोक्राइन ग्लैंड के द्वारा, उसको ब्लड तक पहुंचाने का काम करते हैं। lymph के अंदर आ गए, lymph से कहां लेके जाएंगे ये ब्लड के अंदर।
This molecule can not pass into the narrow blood capillaries but can diffuse into the lymphatic vessel. अब ये जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं या हार्मोन्स हैं थोड़े बड़े साइज में होते हैं, डायरेक्टली क्या करते हैं, ब्लड कैपिलरीज को पास करके अंदर नहीं जा सकते हैं। तो ये कहाँ चले जाते हैं, पहले lymph में चले जाएंगे और lymph फाइनली फिर वीनस सिस्टम, वहाँ तो पूरा पाइपिंग सिस्टम बना हुआ है, उस पाइप के थ्रू फिर ये ब्लड में पहुंचता है, फिर ब्लड उसको और जगह लेकर के जाता है। क्लियर है? तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग कि ये हार्मोन्स और <coughs> मैक्रोमोलिक्यूल्स को कैरी करने में भी ये हेल्प करता है। क्लियर है बातें? और ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाता है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ चैप्टर मजा आया होगा चैप्टर को समझने में। ठीक है, इस चैप्टर में थोड़ा बच्चों को डाउट ज़्यादा रहता है कि lymphatic system थोड़ा सा बच्चे को क्लियर होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ठीक है ना, एक बार समझ में नहीं आया दोबारा पढ़ें इसको, उसके बाद भी कोई डाउट रह गया है तो मेरा नंबर है, ठीक है, नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसका, और ये अपना ऐप है इसका बच्चे बहुत ही अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं और इसका फायदा उठा रहे हैं। ठीक है, आप लोग भी उठा सकते हो। और सबसे जरूरी चीज, रिवाइज करते रहो, पढ़ते रहो। All the best.